Hello friends, welcome to Defence Forces Academy. आज हम आपके लिए इस वीडियो में लेके आए हैं एज क्राइटेरिया जो CDS के एग्जामिनेशन के लिए होता है। एज क्राइटेरिया जो हमारे CDS के एग्जामिनेशन के लिए होता है। हम इस वीडियो के थ्रू ये जानेंगे कि किस तरीके से CDS का एग्जामिनेशन जो है उसमें आप किस तरीके से अपनी एज को बेहतर तरीके से देख सकते हैं कि आप एलिजिबल हैं कि नहीं है, क्योंकि CDS में जो दो क्वालिफिकेशंस होती हैं आपके पेपर देने के लिए, वो दो क्वालिफिकेशंस आपकी एज और एजुकेशन की होती है। एजुकेशन में जैसा कि आपको पता है, ज़्यादातर बच्चों को पता होता है, CDS जो है आपका ग्रेजुएशन लेवल एंट्री होता है। तो एजुकेशन के बारे में बात हम फिर किसी वीडियो में करेंगे। आज हम प्रिसाइसली इस वीडियो में बात करेंगे कि CDS की एग्जामिनेशन के लिए आपकी एज कितनी होनी चाहिए, क्योंकि हमने ये बहुत बार देखा है और हमारे पास अक्सर बच्चों की क्वेरीज आती है कि CDS का जो exam होता है उस exam में ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स अपीयर होते हैं उनके साथ यही सिचुएशन होती है कि जब वो नोटिफिकेशन आता है तब उसमें जो एज दी होती है और जो ब्रैकेट दिया होता है उसको कई बार बच्चे जो है वो समझ नहीं पाते और उनको लगता है कि मेरा तो एज है अभी 23, 24 बट मैं पेपर नहीं दे पा रहा। तो आज हम वही समझेंगे कि जो एज क्राइटेरिया CDS के एग्जामिनेशन में होता है वो एक्चुअली में यूपीएससी की तरफ से दिया जाता है। वो यूपीएससी के कैलेंडर के हिसाब से उनका एज ब्रैकेट आता है। CDS का बेसिकली जो एज क्राइटेरिया होता है वो ये होता है कि उसमें दो डेट्स दिए जाते हैं, that is A to B. उसमें होता क्या है कि इससे पहले के लोग अलाउड नहीं होते और इससे बाद के लोग अलाउड नहीं होते, यानी कि जो दो डेट्स दी होती हैं उन दोनों डेट्स के बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, बी के बाद नहीं होना चाहिए, ए के पहले नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से ये एज ब्रैकेट होता है जो हर exam में चेंज हो जाता है, लेकिन इसका एक पैटर्न होता है। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे या ध्यान से अगर आप कभी नोटिफिकेशन स्टडी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका एक पैटर्न होता है। आज हम उसी पैटर्न पे बात करेंगे कि किस तरीके से CDS का पेपर पैटर्न के हिसाब से, एज के पैटर्न के हिसाब से होता है। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे बस यही बोलूँगा कि आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब करने से फ़ायदा ये होगा कि जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हम डिफेंस सर्विसेज से रिलेटेड अपने वीडियोस में लेके आते हैं उसको आपको आसानी से पता चलेगा, और आपको इस वीडियो के अंत में सारी चीज़ें पता चलेंगी। तो इसको जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि बाकी स्टूडेंट्स को भी हेल्प मिले। चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले बात करते हैं जो एग्जाम्स हो चुके हैं या हो रहे हैं। तो CDS वन का एग्जामिनेशन जो है 2021 का अभी इस साल फरवरी में हुआ। इस एग्जाम के लिए जो नोटिफिकेशन था वो 2020 में आया था। अब CDS में जैसा कि आप लोगों को पता है, CDS में तीन डिपार्टमेंट्स के लिए, मोटा मोटा चार डिपार्टमेंट्स के लिए आपके exam होता है। Indian military academy, naval academy, Indian air force और ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी। इसमें आईएमए और नेवल एकेडमी का जो एज ब्रैकेट होता है वो सेम होता है। आईएमए का जो एज ब्रैकेट आता है वो navy का और आईएमए का एज ब्रैकेट जो है वो सेम होता है, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इंडियन एयरफोर्स का जो मैक्सिमम एज होता है वो एक साल कम होता है आईएमए के कंपैरिजन में, और मिनिमम एज जो होता है वो एक साल कम होता है, और ओटीए में आपको एक साल एक्स्ट्रा मिलता है। बस यही फर्क होता है और कोई फर्क नहीं होता। तो 2021 का जो पहला पेपर हुआ उसके लिए जो एज ब्रैकेट आई वो था कि candidate should be born on and after second January 1998 and not later than first January 2003। यानी कि वो स्टूडेंट्स जिनका डेट ऑफ बर्थ सेकेंड जनवरी 1998 से फर्स्ट जनवरी 2003 के बीच में पड़ता है वो ये पेपर के लिए एलिजिबल है। उसी तरीके से इंडियन एयरफोर्स के लिए आया कि सेकेंड जनवरी 1998 से स्टार्ट होके फर्स्ट जनवरी 2002 के बीच में जिनका डेट ऑफ बर्थ पड़ता है वो इंडियन एयरफोर्स का के लिए एलिजिबल है। मतलब जब आप फॉर्म भरेंगे तो एयरफोर्स के लिए आप एलिजिबल होते हैं। अब इसमें आपको बस ये याद रखना है कि आईएमए और एयरफोर्स के, के बीच में ये जो है वो एक साल का डिफरेंस होता है। इस तरीके से ओटीए का जो पेपर है, ओटीए में आपको जैसे जैसे कि पता है बॉयज एंड गर्ल्स दोनों एलिजिबल होते हैं। तो सेकेंड जनवरी 1997 से फर्स्ट जनवरी 2003 के बीच में जिनका डेट ऑफ बर्थ है वो ओटीए के लिए एलिजिबल है। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ओटीए में एक साल आपको एक्स्ट्रा मिलता है, इंडियन एयरफोर्स के लिए एक साल आपको कम मिलता है, लेकिन यहाँ पे ओटीए के लिए एक साल आपको ज्यादा मिलता है। तो हमारा जो CDS वन का एग्जामिनेशन था उसकी डेट ऑफ बर्थ का क्राइटेरिया ये आया, आपने देखा सेकेंड जनवरी 1998 से फर्स्ट जनवरी 2003, या ओटीए के लिए सेकेंड जनवरी 1997 से फर्स्ट जनवरी 2003। इसका मतलब ये है कि अगर आपका डेट ऑफ बर्थ इस ब्रैकेट में आता है तो आप पेपर दे सकते हैं। अब CDS का अभी जो पेपर होने वाला है नवंबर में, उसके लिए जो डेट ऑफ बर्थ आई वो क्या है? अभी जो नवंबर में exam हो रहा है CDS का, उसके लिए जो डेट ऑफ बर्थ आई है वो आई है, अगेन आप देखेंगे लास्ट exam से ये छह महीने आगे बढ़ गया ब्रैकेट। अब की बार जो आई है वो आई है सेकेंड जुलाई 1998 से फर्स्ट जुलाई 2003। उसी तरीके से एयरफोर्स के लिए आई है सेकेंड जुलाई 1998 से फर्स्ट जुलाई 2002, और ओटीए के लिए आई है सेकेंड जुलाई 1997 से फर्स्ट जुलाई 2003। तो आप देखेंगे लास्ट exam से इस वाले में आपके सिक्स मंथ्स का एडवांसमेंट हो गया, छह महीने आगे बढ़ गए, ठीक है। तो जो बच्चे सेकेंड जुलाई से पहले के बॉन्ड है 1998 से पहले के, वो इस पेपर के लिए एलिजिबल नहीं है, और जो फ़र्स्ट जुलाई के बाद 2003 के बाद बॉन्ड है वो बच्चे एलिजिबल नहीं है। तो सेकेंड जुलाई 1998 से फ़र्स्ट जुलाई 2003 के बीच में जिनका जिनका एज आता है वो ये पेपर दे सकते हैं। तो आपने देखा जो फ़र्स्ट exam था उसमें जनवरी 1998 से जनवरी 2003 तक लिया था, सेकंड exam में जुलाई 1998 से जुलाई 2003 तक लिया। यानी कि हर exam में यूपीएससी की जो डेट डेट ऑफ़ बर्थ का ब्रैकेट होता है वो सिक्स मंथ्स आगे बढ़ जाता है। यही सेम चीज मैंने आपको अपने एनडीए के, हमने अपने आपको, हमने आपको एनडीए के पेपर में भी समझाया है, हमने एक वीडियो डाली है, और वही सेम क्राइटेरिया आपका CDS में होता है। डिफेंस सर्विसेज के लिए एक्चुअली में अटेम्प्ट काउंट नहीं होते, आपकी एज होती है। जब तक आप इस एज ब्रैकेट में आते रहेंगे तब तक आप ये पेपर दे सकते हैं। अब let's say कि किसी की एज जो है वो थर्टीएथ जून 2003 है, तो वो कम से कम नहीं तो अगर इस क्राइटेरिया से आप चलेंगे तो वो आज से लेकर और आगे तक वो कम से कम छह सात अटेम्प्ट दे सकता है। Because उसका एज जब बार होगा वो तब बार होगा जब वो उसका एज बार होगा जब मिनिमम एज जो आएगी वो आएगी सेकेंड जुलाई 2003, उस केस में वो बार हो जाएगा। लेकिन जब तक वो इस ब्रैकेट में आएगा तब तक वो पेपर दे सकता है। तो ये क्राइटेरिया होता है आपका, एज के ऊपर आपके अटेम्प्ट डिपेंड करते हैं। ये हमेशा याद रखिएगा, डिफेंस सर्विसेज के लिए जो भी पेपर होते हैं उसमें एज के ऊपर आपके अटेम्प्ट डिपेंड करते हैं, ठीक है। अब इसी की तरीके से अब हम आने वाले exam को अगर देखें तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब जो आपका पेपर आ रहा है अप्रैल में, यूपीएससी का कैलेंडर आ चुका है, अब जो पेपर आएगा उसके लिए एज ब्रैकेट क्या होगी? उसके लिए एज ब्रैकेट होगी दो students who are born between second January 1999 to first January 2004, second January 1999 to first January 2004, ये अब आने वाले exam का एज ब्रैकेट है। उसी तरीके से आपका ओटीए का होगा, उसी तरीके से आपका एयरफोर्स का होगा, ठीक है। बस आपको याद रखना है कि एयरफोर्स के लिए जो मिनिमम एज होती है वो एक साल कम होती है और ओटीए के लिए जो मिनिमम एज होती है वो एक साल ज्यादा होती है। ये वाला जो आप देखेंगे this is one one year extra, यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा मिलता है, यहाँ पे आपको वन ईयर कम मिलता है। बस आपको ये याद रखना है, ठीक है। तो CDS वन के लिए जो अभी जो एज आएगी, अगर आप लोग अभी से तैयारी करना शुरू कर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आपका एज जो है वो सेकेंड जनवरी 1999 से फर्स्ट जनवरी 2004 के बीच में होना चाहिए। अगर आपको आईएमए या नेवल एकेडमी के लिए अप्लाई करना है, एयरफोर्स वालों के लिए सेकेंड जनवरी 1999 से फर्स्ट जनवरी 2003 और ओटीए के लिए सेकेंड जनवरी 1998 से फर्स्ट जनवरी 2004।
इसी तरीके से अगर हम बात करें अगले exam की तो CDS टू जो आएगा तो 2022 में, क्योंकि पेपरों का जो टाइम फ्रेम है वो फिक्स होता है। इस बार से चेंज ये आया है कि अब एनडीए और CDS का पेपर साथ कराया जा रहा है तो नेक्स्ट ईयर अप्रैल में है, फिर सितंबर में है। तो जो सितंबर वाला पेपर आएगा CDS का, उसके लिए एज ब्रैकेट एज ब्रैकेट क्या होगा? अगर यही सीक्वेंस आप फॉलो करेंगे, क्योंकि ये सीक्वेंस चेंज नहीं होता, ये चला आ रहा है, ये फिक्स पैटर्न है यूपीएससी का। तो आईएमए के लिए जो डेट आएगी, डेट ऑफ बर्थ आएगी, वो आएगी सेकेंड जुलाई 1999 से फर्स्ट जुलाई 2004। एयरफोर्स के लिए आएगी सेकेंड जुलाई 1999 से फर्स्ट जुलाई 2003। ओटीए के लिए आएगी सेकेंड जुलाई 1998 से फर्स्ट जुलाई 2004। जैसा कि आपको बताया मैंने, ओटीए में आपको एक साल ज्यादा मिलता है, एयरफोर्स में एक साल कम होता है। ठीक है, ये क्राइटेरिया आपका CDS के लिए जो आपका सितंबर का exam आएगा उसके लिए होगा। इसी पैटर्न पे आप 2023 के बारे में भी बात कर सकते हैं। तो 2023 देखते हैं। 2023 के लिए आपका जो पहला exam होगा उसके लिए जो एज आएगी वो आएगी सेकेंड जनवरी 2000 से first January 2005 in case of Indian Military Academy and Naval Academy. Air Force के लिए आएगी सेकेंड जनवरी 2000 से फर्स्ट जनवरी 2004। ओटीए के लिए आएगी सेकेंड जनवरी 1999 से फर्स्ट जनवरी 2005। तो ये क्राइटेरिया आपका 2023 का जो CDS का फर्स्ट exam होगा, जैसा कि आपको पता है CDS साल में दो बार होता है, तो जो पहला exam होगा उसके लिए क्राइटेरिया ये होगा। उसी तरीके से आपका जो CDS का सेकंड पेपर होगा उसके लिए जो क्राइटेरिया होगा वो होगा सेकेंड जुलाई 2000 से फर्स्ट जुलाई 2005। एयरफोर्स के लिए होगा सेकेंड जुलाई 2000 से फर्स्ट जुलाई 2004 और ओटीए के लिए होगा सेकेंड जुलाई 1999 से फर्स्ट जुलाई 2005। तो ये क्राइटेरिया है। अगर आप यूपीएससी के पैटर्न को देखेंगे तो यूपीएससी के नोटिफिकेशंस के बेसिस पे आपकी एज डिसाइड की जाती है, तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यूपीएससी के नोटिफिकेशन में आपका एज ब्रैकेट दिया होता है और हर exam में वो एज ब्रैकेट जो है वो आगे बढ़ जाता है। हर exam में ये जो एज ब्रैकेट है इट मूव्स अहेड, ये आगे चला जाता है और छह महीने का गैप आ जाता है। ठीक है, तो आपको जब भी आप अपनी CDS की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज मेक श्योर कि आप ये फॉर्मूला जो है एज का उसको ध्यान में रखें। इससे दो चीजें होंगी, पहले तो आपको पहले से पता होगा कि आपके पास कितने अटेम्प्ट्स हैं, किसी से पूछने का जरूरत नहीं है, और दूसरा आपकी तैयारी जो है आप उस तरीके से प्लान कर सकते हैं, क्योंकि कई बार होता यह है कि बच्चे होते हैं जो प्लान करते हैं तैयारी के लिए, जब नोटिफिकेशन आता है तो दो केसेस होते हैं, या तो उनकी एज निकल गई होती है या तो वो एलिजिबल नहीं होते, और वो तब जाके आपने तीन चार महीने से आप तैयारी कर रहे हैं और आप तो बाद में जाके पता चले कि आप एलिजिबल नहीं है, तो उससे काफी दिक्कत होती है। तो उसी प्रॉब्लम को हल करने के लिए हम Defence Forces Academy की तरफ से ये एक इंफॉर्मेटिव वीडियो लाए हैं, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि किस तरीके से आप CDS में अपनी एज कैलकुलेट कर सकते हैं। इससे आपको पता चलेगा कि आप कितने एग्जाम्स दे सकते हैं आने वाले दो सालों में। दूसरी चीज, जो लोग अभी फर्स्ट ईयर में गए हैं ग्रेजुएशन के, या जो सेकेंड ईयर में पढ़ रहे हैं, जो अभी एलिजिबल नहीं है, थर्ड ईयर में आके एलिजिबल होंगे, वो भी इस सीक्वेंस या इस फॉर्मूले के थ्रू अपनी एज का अंदाजा लगा सकते हैं जब वो अपियर करने के लिए एज में आएँगे, यानी कि जब वो अपने फाइनल ईयर में होंगे तो उससे आपको ये आइडिया हो जाएगा कि आप जब जब अपने फाइनल ईयर में पहुँचेंगे तो आपको कैसी स्ट्रैटेजी अपनानी है। क्या आप आपके पास एज होगी उस समय पे कि तो आप दो साल तैयारी कर सकते हैं या नहीं होगी, तो आप अपने सेकेंड ईयर से भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको हमने यही डिस्कस करने की कोशिश करी है कि किस तरीके से आप अपनी एज को यूपीएससी के दिए हुए नोटिफिकेशन के हिसाब से जान सकते हैं और इसी के बेसिस पे आप अपनी प्रिपरेशन प्लान कर सकते हैं। बाकी जो क्राइटेरिया रहता है यूपीएससी का एजुकेशन का, उससे उसमें बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं होते हैं, लेकिन जो मेजर प्रॉब्लम बच्चों को आती है वो एज में आती है। तो इस वीडियो के माध्यम से आई होप कि आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस पैटर्न को आप फॉलो कीजिए। आप चाहें तो यूपीएससी के नोटिफिकेशन पे जाके पिछले दो तीन सालों के नोटिफिकेशन अगर आप डाउनलोड करेंगे तो आपको ये पैटर्न वहां पे भी दिख जाएगा। आप इस पैटर्न के बेसिस पे अपनी प्रिपरेशंस कैरी ऑन कर सकते हैं। तो आई होप आपको इससे काफी हेल्प मिलेगी अपने एग्जामिनेशन में। और ये वीडियो आज इसीलिए हमने बनाया है ताकि आपको चीज़ों के बारे में अच्छी जानकारी हो जाए। होपफुली इससे आने वाले टाइम में आपको अपनी प्रिपरेशन करने में एक अच्छा अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी और अपने आप को आप बेहतर ढंग से तैयार कर पाएंगे। हाँ, अंत में मैं सिर्फ यही बोलूँगा कि आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और भी जो वीडियोस हमारे चैनल पे पड़े हैं उनको देखिए। हम आने वाले टाइम में अपना कंटेंट बढ़ा रहे हैं, तो होपफुली आपको इसमें काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो that's it for today. Thank you guys, have a good time.